जैश्री गणेश दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में दोस्तों 29 जन्वरी को सकट चौत का वरत आ रहा है जिसे तिल चौत, तिलकुटा चौत या संकट हरा चौत भी कहा जाता है यह वरत महिलाएं अपनी संतान के लिए रखती हैं इस वरत में गणेश जी की पूजा की जाती है और इस वरत को रखने से गणेश जी वरती की संतानों को दीर गायू और उज्वल भविश्य का आशीरवाद देते हैं तो इसी वरत की पूजा विधी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ तो दोस्तों जिस स्थान पर हमें पूजा करनी है उस स्थान को अच्छे से हमको स्वच्छ कर लेना है और वहाँ पर आटे से चौक पूर कर उस पर हमें चौकी रख लेनी है लाल पीला कपड़ा व और अगर आपके प्रतिमा नहीं है ऑशेश उपरिवार की फोटो भी रख सकते हैं कि उसमें गेशेजव की फोटो भी बनी होती है और फोटो को आपको चावलертв का आसन दे देनां अब गनेशी के सामने हम दीपक की स्थापना करेंगे तो दीपक को हमको चावल का आसान देदेना है तो चावल मैंने रख दिये दीपक आप घीका भी तायार कर सकते हैं या फिर ये तिल-चौत है इसमें तिल का विश्यश महत्व है ुसलिए आप तिल के तिल और शिव परिवार की तस्वीर सभी पर हम थोड़ा सा जल छुड़केंगे जल आप चाहे तो दूरवा से या फिर पुश्प से छुड़क सकते हैं तो जल की अवशक्ता होगी तो उसके लिए हम लेंगे एक लोटा जिससे हम पूजन करेंगे और जो लोटा हमारी कथा भी सुनेगा और एक लोटा हमें लेना है चंद्रमा को अर्ग देने के लिए तो जो चंद्रमा को अर्ग देने वाला लोटा है उसको मैंने पटिये पर रख दिया है अब हम दूसरे लोटे का जो जल है उससे शुद्धी करन कर लेते हैं और दीपक को हम हल्दी कुमकुम सिंदूर से तिलक कर देंगे यह गणेश जी के पूजा है तो इसमें सिंदूर का इस्तेमाल आप अवश्री रूप से करें और यहां मैंने अक्षत और पुष्प पिचड़ा दिया है दीपक को अब हम गणेश जी का पूजन कर लेंगे हल्दी कुमकुम अभीर गुलाल सिंदूर अक्षत सभी चीज़ें आप अरपित करें पुष्प परपित करेंगे अगर आपके पास लाल पुष्प है तो बहुत अच्छी बात है और अगर आपको गोड़हल का पुष्प मिल जाता है जो कि गणेश जी को आती प्रीय है तो इस तरह से हम पुष्प पित करेंगे और गणेश जी को दूरवा आती प्रीय है तो गणेश जी को इस दिन 21 दूरवा अवशी रूप से अरपित करनी चाहिए वस्तर के रूपे गणेश जी को जनेव अरपित करें अगर जनेव नहीं है तो कलावे को साथ बार लपेट कर अब शिव परिवार का पूजन करेंगे तो शंकर जी को चंदन अर्पित करेंगे सभी को चंदन लगाएंगे इसके लावा शिव जी को छोड़कर वाकी सभी को हम कुमकुम हल्दी अबीर गुलाल सभी चीज़ें लगा सकते हैं और शिव जी की जटाओं में जो गंगा मता व को अर्ग देने के लिए तांबे का लोटा लिया है हमारे यहां तांबे के लोटे से अर्ग दिया जाता है क्योंकि हम उसमें दूद नहीं डालते लेकिन किसी-किसी के यहां जो चंद्रमा को अर्ग देने वाला जल होता है उसमें दूद मिलाते हैं तो फिर आप तांबे का ल कि दिशाब करेंगे तो यह तेली के लडू और तिल कुटा का भूग लगाया जाता है तो यह तिल को मैंने सेख कर कूट कर सबस् Caitlin गुड मिला लिया है इस तरह से मैंने इसको बनाया है और तिल गुड के लडू बना लिये हैं जो रीदू फल आते हैं वो हमको अर्पित करना है और इसमें हरे फल चड़ाने का विश्यश महत्व होता है अगर आपको मिल जाए तो आप अब अबस्य चड़ाए इसमें शकरकं सकट चौत की कहानी एक शहर में देवरानी जिठानी रहती थी देवरानी गरीब थी और जेठानी अमीर थी देवरानी हमेशा गणीजी का पूजन और व्रत करती थी देवरानी का पती जंगल से लकडी काट कर बेचता था देवरानी घर का खर चलाने के लिए जेठानी के घर काम करती थी और शाम को बचा हुआ खाना लेकर जाती थी माग महीने में गणेशी का व्रत सकट चौत देवरानी ने रखा उसके पास पैसे नहीं थे इसलिए उसने तिल वगुर लाकर तिलकुटा बनाया पूजा करके तिल चौत की कथा सुनी और जेठानी के यहां काम कर चली गई सोचा शाम को चंद्र को अर्ग देकर जेठानी के यहां से लाया हुआ खाना और तिलकुटा खाएगी शाम को जब जेठानी के घर खाना बनाया तो उसकी जेठानी का व्रत होने की कारण घर में और सभी ने भी खाना खाने से मना कर दिया अब देवरानी जेठान से घर चली आई देवराने के घर पर पती बच्चे सब आस लगाए बैठे थे कि आस तेवहार है इसलिए कुछ पकवान आदी खाने को मिलेगा लेकिन जब बच्चों को पता चला कि आस तो रोटी भी नहीं मिलेगी तो बच्चे रोने लगे उसका पती भी बहुत क्रोधित ह गया और कहने लगा कि दिन भर काम करने के बाद भी वह दो रोटिया नहीं ला सकती वह बेचारी गड़ेश जी को याद करती हुई रोते रोते पानी पीकर सो गई उस दिन सकट माता बुढिया माता का रूप धरकर देवरानी के सपने में आई और कहने लगी सो रही है या जाग रही है वह बोली कुछ सो रहे हैं कुछ जाग रहे हैं बुढिया बोली भूख लगी है खाने के लिए कुछ दे देवरानी बोली क्या दू मेरे घर में तो अन्न का एक दाना भी नहीं है जेठानी बचा खुचा खाना देती थी आज वो भी नहीं मिला पूजा का आप कहीं भी जा सकती हो। जहां इच्छा हो वहां निमट लो। फिर सकट माता बोली अब कहां पोचू। अब देवरानी को बहुत गुस्सा आया कि उन्हें कब से परिशान किया जा रहा है। सो बोली कि मेरी साड़ी से पोच लो। देवरानी जब सुबह उठी तो यह देखकर हैरान रह गई कि पूरा घर हीरों और मोतियों से जगमगा उठा है। उस दिन देवरानी जेठानी के घर काम करने नहीं गई। जेठानी ने कुछ देर तो राह देखी फिर अपने बच्चों को देवरानी को बुलाने के लिए भेज दिया। जेठानी ने सोचा कल खाना नहीं दिया था इसलिए शायद देवरानी बुरा मान गई होगी बच्चे बुलाने गए देवरानी ने कहा कि बेटा बहुत दिन तेरी मां के यहां काम कर लिया बच्चों ने घर जाकर मा से कहा कि चाची का पूरा घर हीरों और मौतियों से जगमगा उठा है जेठानी दोड़ कर देवरानी के पास आई और पूझा कि यह सब कैसे हो गया देवरानी ने उसके साथ जो हुआ वो सब कह सुनाया उसने भी वैसा ही करने की सोची उसने भी सकट चोथ के दिन तिलकुटा बनाया रात को सकट माता उसके सपने में भी आई और बोली भूख लगी है मैं क्या खाऊं जेठानी ने कहा कि आपके लिए छीके में रखा है फल और मेवे भी रखे हैं जो चाहें सो खा ले सकट माता बोली अब निप्टे कहां जेठानी बोली मेरे इस महल में कहीं भी निपटलो फिर उन्होंने बोला कि अब पोच्छू कहां जेठानी बोली कहीं भी पोच्छलो सुबह जब जेठानी उठी घर में बदबू गंदगी के अलावा कुछ नहीं था तो जेठानी ने बदबु सहन करते हुए उल्टियां करते हुए घर साफ किया फिर उसने देवरानी से पूछा कि तुम्हारे साथ जो हुआ मेरे साथ उसका उल्टा क्यों हुआ मेरे साथ वैसा क्यों नहीं हुआ तो देवरानी बोली कि जी जी मेरे यहां धनकी बहुत कमी थ और मैंने सच्ची श्रद्धा से भगवान गणेश का सकट चौत का वरत किया था किसी लालच में मैंने उनका वरत नहीं किया था मुझे सच में धन की जरूरत थी इसलिए गणेश जी ने मुझे धन दिया और आपने लालच में आकर उनकी पूजा की और वरत किया लालच में आकर कोई भी काम करने से उसका फल नहीं मिलता अगर हम सची श्रद्धा से भगवान का पूजन करते हैं तो ही हमें अपनी पूजन का फल मिलता है हे सकट माता जैसे आपने देवरानी पर क्रपा करी वैसे सब पर करना तरहीं जो तिलकुटा और फूल हम हाथ में लेंगे इसम लोटे से आपको चंद्रमा को अरग देना है अगर आप इस लोटे से सुर्ध देपता को अरग दे देते हैं तो आपको शाम की लिए अलग सेक लोटे में जल भरना होगा अब हम करेंगे तो हम सामगरी में हमें काले तिल और गुड़ अवश्रूप से मिलाना है इसके तो तिल गूर से इस दिन हवन अवश्ची रूप से करना चाहिए इसके बाद हम आर्थी करेंगे दोस्तों तो आर्थी के लिए मैंने अलग से गीपक तयार किया है जो घी का है तो आर्थी प्रजलित करने के बाद आर्थी का हम पूजन कर लेंगे और बस हम गणेश जी की आ अर्ग देना है अगर आप तिलकुटा वाले लोटे का जल सूर्देवता को अर्पित कर देते हैं तो आपको शाम को चंद्रदेव को जो अर्ग देना है उसमें आपको अलग से थोड़े सी तिल डाल लेना है और वही आप जल चंद्रदेव को अर्पित करेंगे आप गड़ेश जी के सामने चाहे तो चंदर देव को अर्ग देने के बात कर सकते हैं क्योंकि वो पूजा संपूर्ण होने का कारिक्रम होता है कपूर जलाने का कई जगे बायना निकाला जाता है दोस्तों तो आप चाहे तो बायना निकाल सकते हैं उसमें साड़ी सूट या स पुजा संपूर्ण होने के बाद गड़ेश जी से अपनी पूजा में रही कम्यों के लिए शमायाचना करें और इसके बाद सभी को घर में प्रशाद विद्रित करें कई जगह दोस्तों ये वरत मिर्जल भी रखा जाता है और कई जगह लोग चाय पानी पीकर या फला हर करकी भी इस वरत को रखते हैं तो जैसा आपके यहां होता हो जैसा आप शुरू से करते आए हैं वैसा करें और पारण आपको चंद्रमा की पूजा करने के बाद ही करना है ये वरत मिर्जला रखा जाता है लेकिन जो लेडीज वरकिंग है या जिनकी तब्यद वगएर ठीक नहीं रहती या जो बुजर्ग है या जो गर्भवती है वो अगर चाहें तो सुबह उटने के बाद इसनान वगएर करने के बाद सुबह का पूजन कर लें उसकी बाद च कुछ मिठा खाना चाहें कुछ मिठा खाना चाहें तो वह भी वह ले सकती है जैसे कि वह मावे से बनी मिठाई या च्छैने से बनी मिठाई ले सकती है जैसे तो इस वरत में तिलगुड के लड़ू खाया जाते हैं तिलगुटा खाया जाता है और शकरतन खाया जाते हैं ये सभी चीज़ें खाकर इस व्रत का पारण किया जाता है और साथ में आप चाहें तो दूद ले सकते हैं इसके अलावा अगर आप चाहें तो सिंगाडे के आटे का हलवा भी ले सकते हैं हलवे को आप शुद्धगी में बनाएं इस व्रत में सेंधे नमक का प्रयोग नहीं किया जाता है दोस्तों लेकिन अगर किसी की तबियत खराब है लो बीपी का प्रॉब्लम है क्योंकि अगर लो बीपी वाले नमक नहीं खाते हैं तो उनको प्रॉब्लम जादा हो जाती है तो साबू दाने की खिचडी आप अवश्य रूप से ले लीजे मैं आपको यही अड़्वाइस दूंगी दोस्तों क्योंकि ज्यादा कठिन व्रत करके तबियत खराब करने से कोई मतलब नहीं है अगर आपको तबियत खराब हो जाएगी तो भी आपका व्रत खंडित हो सकता है अगर आपको मजबूरी में कुछ खाना पड़ जाए हुँ इसलिए मैं भी साबो दाने की खिषडी ले लेती हूं और एक और बात दोस्तों जो लोग स्टाल भर की बारह महिने की पूरी चौत का व्रत रखते हैं तो वह लोग एक समय इस व्रत में भी भूजन कर लेते हैं पूजन के बाद क्योंकि जब बारह माय की चौत हम र व्रत करते हैं और अगर माली जीए कि हमने व्रत रखा है कई लोग उद्यापन में बुलाते हैं हमें उद्यापन में जाना पड़ जाए तो जिस तरह से आप रखते हैं वैसा रख सकते हैं आप चाहें तो खाना खा सकते हैं बोजन कर सकते हैं एक समय अगर आप भोजन करत हैं तो जो आपको द्यापन में बुलाएं आप उनसे बात कर लें कि वह आपके लिए मिठे भोजन की वेवस्था कर दें और जिस तरह का बोजन आप करते हैं वही भोजन वह आपके लिए परोस हैं उम्मीद करती हो दोस्तों कि आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब की वेना बिल्कुल मत जाईएगा और अगर आपको यसी जानकारी चाहते हैं जो मने वीडियो में नहीं दी है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूच सकते हैं वीडियो को दूसरों के साथ भी शेयर ज झाल